So guys we have a new update in GST with respect to input tax credit, because अगर आपने इस डिफरेंस को रेक्टिफाई नहीं किया, करेक्ट नहीं किया, रिवर्स नहीं किया, तो आपको NOTICE डेफिनेटली आने वाला है विद इंटरेस्ट। तो वीडियो को एंड तक देखना और लाइक करके शेयर करना। बट अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लो ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इनको डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, link is in description. So guys, जैसे कि आपको पता है कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए GSTR 9 को Portal पर इनेबल कर दिया है, जिसकी ड्यू डेट क्या है 31 दिसंबर 2021, अभी तक यही डेट है। GSTR 9 के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। GSTR 9 once filed can not be revised, और ये आप 9 तभी फाइल कर सकते हो जब आपने पूरे साल की 1 और 3 भी फाइल कर दी है। 9C तभी इनेबल होगा जब आप 9 को फाइल कर लोगे। और अगर आपकी एचएसएन समरी की डिटेल 500 रिकॉर्ड से ज्यादा है, टेबल 17 और टेबल 18, तो उस केस में आपको ऑफलाइन टूल यूज करना पड़ेगा, अदरवाइज आप फाइल इसे नहीं कर पाओगे। ऑफलाइन टूल आपको कहां पे मिल जाएगा? आप डाउनलोड में जाओगे, ऑफलाइन टूल में जाओगे तो GSTR 9 का ऑफलाइन टूल आपके सामने आ जाएगा। तो जैसे ही आप प्रिपेयर ऑनलाइन पर क्लिक करोगे तो आपको यहां पर ये चार टैब मिल रहे हैं। GSTR 9 system computed financial year 2021 के लिए, डाउनलोड GSTR 1 समरी पूरे साल की, 3 भी पूरे साल की, और table 8A document detail. I believe आपको पता है कि अगर आपकी turnover up to rupees 2 crore है तो 9 को फाइल करना ऑप्शनल है। बट अगर आप 9 को फाइल नहीं करोगे तो ये जो सिस्टम कंप्यूटेड समरी है ना, इसी को मान लिया जाएगा कि आपकी GSTR 9 है, इसी को एज्यूम कर लेगा डिपार्टमेंट कि यही आपकी फाइनल फिगर्स है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको लगता है कि गलती कुछ है फिगर्स में, इवन दो आपकी टर्नओवर 2 करोड़ से कम है, तो आप अपनी रिटर्न को फाइल कर लो, उसे रेक्टिफाई कर लो, वरना आपको उसी के बेसिस पर NOTICE आ जाएगा। दिस इज वन पॉइंट जो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। आप GSTR 1 एंड 3B को डाउनलोड कर सकते हो, पूरे साल का डाटा आपको पीडीएफ में यहां पर मिल जाएगा। आप TABLE 8A में क्लिक करो, एक्सेल में आपको डाटा मिलेगा। एक्सेल शीट में आपको GSTR 1 filing cut off date मिल जाएगी कि ये जो TABLE 8A है, एक्सेल शीट में जो डाटा आ रहा है वो किस कट ऑफ डेट के बेसिस पर आ रहा है, कि सप्लायर्स ने 15 जुलाई 2021 तक जो भी काम किया होगा उसके बेसिस पर TABLE 8A की वैल्यूज फिल हो रही हैं। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है कि सपोज करो किसी ने अगर 15 जुलाई 2021 के बाद 1 या IFF या 5 को फाइल किया आफ्टर दी अपडेशन डेट, वो आपको TABLE 8A की एक्सेल शीट में नहीं मिलेगा, बट हो सकता है कि वो डिटेल आपके 2A में आए।
बिकॉज अब बात को समझो, टू ए में आने का मतलब यह नहीं होता कि सामने वाले ने रिटर्न को फाइल कर लिया। That is why GSTR two B is the only base for claiming input tax credit. Because अगर कुछ टू ए में आ रहा है, हो सकता है कि रिटर्न को फाइल ना किया हो बट फिगर्स को फिल करके सेव करके रख दिया हो पोर्टल पर, बट रिटर्न को फाइल ना किया हो, तो हो सकता है कुछ डिटेल आपकी टू ए में तो आए बट वो सामने वाले ने फाइल नहीं की। इसीलिए जीएसटीआर टू बी क्या होता है, आपका बेस होता है for claiming input tax credit. तो अगर आपकी कोई डिटेल एट ए में नहीं आ रही और वो टू ए में आ रही थी और अभी तक सप्लायर ने उसे फाइल नहीं किया, तो उस केस में अगर आपने उसका क्रेडिट क्लेम कर लिया होगा तो आपको उसे रिवर्स करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको नोटिस आएगा। बिकॉज जो टेबल 8 होता है ना, वो डिपार्टमेंट के लिए ट्रिगर पॉइंट है। जैसे ही table 8D नेगेटिव साइन आ जाएगा, वो डिपार्टमेंट के लिए ट्रिगर पॉइंट है, वो आपको नोटिस भेजेगा कि आपने excess input tax credit claim किया है। तो अगर आपने एक्सेस क्लेम किया हुआ है, रीजन बीइंग कि वो टू ए में आ रहा था बट टू बी में नहीं आ रहा था और आपको वो टेबल एट ए में भी नहीं दिख रहा, तो आप उसे रिवर्स कर देना, अदरवाइज नोटिस तो आपको डेफिनेटली आएगा विद इंटरेस्ट। रही बात इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की कि आपको कुछ रिमार्क्स मिलेंगे, मैं आपको आगे दिखाऊंगा। Details of the reason, reason for non accounting of the ITC. Because अगर आपका सप्लायर का स्टेट और place of supply same state में है और रेसिपिएंट डिफरेंट स्टेट में है, तो उस केस में रिमार्क्स क्या आएंगे, नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ आईटीसी। तब आपको आईटीसी थोड़ी मिलेगा बिकॉज आपका रेसिपिएंट का जीएसटीएन डिफरेंट है, स्टेट डिफरेंट है। और अगर जीएसटीएन हो गया अमेंड, तो उस केस में आईटीसी किसे मिलेगा, जो अमेंडेड जीएसटीएन है। अगर सपोज करो सप्लायर का जीएसटीएन कैंसिल हो जाता है और उस कैंसिल डेट के बाद कोई इनवॉइस डेट का इनवॉइस आपके पास पड़ा है, तो उस केस में भी यहां पर रिमार्क्स क्या आएंगे आईटीसी में कि रीजन फॉर नॉन अकाउंटिंग आ जाएगा कि आपको आईटीसी इसका अवेलेबल नहीं होगा। अब आपको मैं बताता हूं टेबल एट ए जो मेरी एक्सेल शीट में आ रहा है, मैंने क्या किया, बी टू बी को टोटल किया, क्रेडिट नोट को माइनस किया और एट ए के अकॉर्डिंग एक्सेल शीट में मेरी वैल्यू कितनी आ रही है, इतनी। बट अगर मैं टू ए को देखता हूं तो मेरी वैल्यू कितनी आ रही है, इतनी। डिफरेंस कितना आ रहा है, 3000 का, कि मेरे टू ए में एक्सेस रिफ्लेक्ट कर रहा है। दैट मींस कि किसी ने अभी रिटर्न फाइल नहीं की बट पोर्टल पर सेव करके रख लिया है। तो अगर एक्सेस क्लेम किया होगा तो उसे रिवर्स करना पड़ेगा बिकॉज डिपार्टमेंट के लिए ट्रिगर पॉइंट तो टेबल 8 ही है। बट अगर आपको लग रहा है कि कुछ ऐसा क्रेडिट है जो सामने वाले ने फाइल किया है, आपके पास स्क्रीनशॉट भी है, उन्होंने कंफर्म भी किया है, आपको शेयर भी किया है समरी ऑफ जीएसटीआर 1, और वो टेबल एट ए में नहीं आ रहा, तो उस केस में आपको वरी नहीं करनी है, आप फाइट कर सकते हो और अपना केस जीत सकते हो। बिकॉज लास्ट ईयर कुछ ऐसे केसेस आए थे 4 लाख के भी, 5 लाख के भी। सो आई बिलीव आपके लिए वीडियो काफी रेलेवेंट होगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। Till then thank you very much, have a nice day, bye.